कृषि सुधार के लिए संसद में पारित तीनों बिलों को काला कानून बताते हुए प्रदेश कांग्रेस ने उसके खिलाफ मोर्चा खोल दिया। प्रदेश कांग्रेस के कार्याध्यक्ष ऊर्जा मंत्री नितिन राउत ने स्पष्ट कहा है कि महाराष्ट्र में यह कानून लागू होने नहीं दिया जाएगा। वे उमरेड के कृषि उत्पन्न बाजार समिति के प्रांगण में किसानों की वर्चुअल रैली में बोल रहे थे। सहायता एवं पुनर्वसन मंत्री विजय वडेट्टीवार, विधायक राजू पारवे, जिला अध्यक्ष राजेंद्र मुलक, महिला इकाई अध्यक्ष तक्षशिला वाघधरे एवं निरीक्षक रविंद्र दरेकर मौजूद थे। राउत ने आरोप लगाया कि केंद्र की भाजपा सरकार छह सालों से किसानों से जबरन वसूली कर रही है। कर्ज माफी और डेढ़ गुना गारंटी मूल्य के वादों से किसानों को निराशा हुई है। अब कृषि सुधार के नाम पर किसान विरोधी तीन काले कानून लागू किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार एक ओर कोकण के किसानों को राहत दे रही है। सात दशमलव पाँच एचपी क्षमता के सौर ऊर्जा पंप लगाने की योजना आरंभ की गई है। वहीं दूसरी ओर किसानों को मुट्ठी भर निवेशकों के जाल में फंसाने का काम हो रहा है। इस कानून से कृषि उत्पन्न बाजार समिति नष्ट होगी, कालाबाजारी बढ़ेगी, निवेशक ही मालामाल होंगे। प्रस्तावना बसवराज पाटिल ने रखी, आभार मुजफ्फर हुसैन ने माने। किसानों के अधिकार के लिए संघर्ष करने के उद्देश्य से कांग्रेस नेताओं ने मशाल प्रज्वलित की और ग्वालियर से पशु संवर्धन मंत्री सुनील केदार एवं अमरावती से महिला एवं बाल विकास मंत्री यशोमती ठाकुर ने विचार रखे। INBCN News के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।